नमस्कार, आज का मेरा वीडियो है अनचाहे बाल समाप्त करने के लिए। और जो ये मैं उपाय बताऊंगी, जो मैं ये प्रयोग बताऊंगी, ये सुश्रुत संहिता में वर्णित है। और सुश्रुत संहिता में चिकित्सा स्थान अध्याय नंबर वन श्लोक नंबर एक सौ चार से एक सौ सात पर वर्णित है। इसमें मैं आपको एक लेप बनाना बताऊंगी जिसके प्रयोग से अनचाहे बाल समाप्त हो जाएंगे। कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी अनचाहे बाल समाप्त करने के लिए, उसमें मैंने तेल बनाने की विधि बनाई थी, बताई थी। तो बच्चे उसको बना रहे हैं, लेकिन कुछ बच्चों के मेरे पास फ़ोन आए कि माता जी हमें थोड़ा ये बनाना मुश्किल लगता है, क्या आप तेल हमें भेज देंगी? तो मैं अपने बच्चों को बताना चाहती हूँ, मेरे बच्चों अभी लॉकडाउन चला हुआ है, ना तो हमें कहीं से औषधि मिल रही है और ना हम बना सकते और ना हम बेच भेज सकते आप लोगों के पास है। लेकिन मैं आपको एक ऐसा आसान तरीका, एक ऐसा एक ऐसा आसान उपाय बताऊंगी जो सुश्रुत संहिता में वर्णित है। अगर आप उस तेल को नहीं बना सकते तो इस उपाय को बना लेना और बहुत ही कारगर है, क्योंकि हमारा ayurveda महासागर है। इसमें एक बीमारी की कई कई औषधियाँ होती हैं, कई कई तरीके होते हैं ठीक करने के। तो जो मैं तरीका बताऊंगी इसको इसको बना करके आप उपयोग कर लेना। और मैं आपसे एक बात और कहना चाहती हूँ, आप मुझे तेल बनवाने के लिए बोल रहे हो या किसी और को कहेंगे, आपके पैसे भी बचेंगे। ये बहुत ही आसान है तरीका जो मैं बताऊंगी, पैसे खर्च करने की आवश्यकता नहीं है। पैसे खर्च जब कीजिए जब कोई औषधि मिलनी बड़ी मुश्किल हो जाती है, बनाना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए मैं आपको बड़ा आसान और घरेलू उपाय बताऊंगी। अब मैं एक संदेश देना चाहती हूँ उपाय बताने से पहले उन बेटियों के लिए जिन्होंने ब्यूटी पार्लर खोल रखे हैं। जो मैं उपाय बताऊंगी, जो मैं लेप बताऊंगी, वो बेटियां इसको अवश्य बनाकर अपने ब्यूटी पार्लर में रखें। और जो मेरी बेटियां आएंगी और बालों को, अनचाहे बालों को निकलवाने के बाद इस लेप को आप अवश्य लगा देना। अगर आप ये सोचेंगी कि हमारी इनकम कम हो जाएगी, बेटे ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर ऐसा होता तो श्री सुश्रुत जी सुश्रुत संहिता का व्याख्यान नहीं करते, इस ज्ञान को अपने साथ ले जाते कि किसी को पता चल जाएगा। अगर ऐसा होता तो मैं इस उपाय को नहीं बताती कि मैं बनाकर बेचूंगी। अगर जो कोई ऐसा सोचेगा तो हमारा ayurveda वहीं का वहीं ठप हो जाएगा, आगे नहीं बढ़ेगा। हम तुम सब अच्छी सोच के लोग जो इस बातों को सोचेंगे कि हम भावी पीढ़ी के लिए कर रहे हैं, हमारा ये ayurveda लुप्त तो हो गया है, इसको हम जागृत करेंगे, तो अगर हम सब साथ मिलकर चलेंगे तो इसका इसको हम आगे बढ़ा सकेंगे। क्योंकि वो ayurveda मेरा नहीं है, आपका नहीं है, हमारे पूर्वजों का, हम सब का है। ayurveda हम हमारा सबका है बेटे।
तो चलिए मैं आपको उपाय बता देती हूँ वो कैसे प्रयोग करना है। और वो जो सुश्रुत संहिता में वर्णित है वो मैं पढ़कर बनाऊंगी, बताऊंगी और इसका मैं आपको फ़ोटो भी भेजूंगी। तो इसमें क्या लिखा है, जो वर, वर्ण भली प्रकार रोहन नहीं होता उसमें अधिक रोम उग जाते हैं, उनको कैंची से या मोचने से निकाल दें। सुश्रुत संहिता में लिखा है जो बाल ज़्यादा ही बड़े हो गए हैं, मोटे हो गए हैं या एक जगह बहुत गुच्छे में आते हैं तो उनको पहले कैंची से निकाल दे या किसी मोचने से, जैसे नकचुंडी होती है उनसे खींच कर निकाल दे। या आपका कोई तरीका होता है जैसे ब्यूटी पार्लर में आप बाल निकालती हैं तो इस तरह से पहले बालों को निकाल दें। बालों को निकालने के बाद इसमें क्या लिखता है कि शंख का चूर्ण, जो शंख होता है ना, जो मंदिरों में बजाया जाता है, इसका चूर्ण दवाइयों में डाला जाता है, तो इसका शंख का चूर्ण ले लें। और शंख का चूर्ण दो भाग और हरताल एक भाग। एक औषधि और आती है उसका नाम है हरताल। मान लिया हमने हरताल दस ग्राम ले ली तो शंख का चूर्ण हम उसमें क्या मिला, कितना मिला लें, बीस ग्राम, डबल हो गया, दुगना हो गया। दस ग्राम हड़ताल होगी और बीस ग्राम शंख का चूर्ण हो गया। ये तो मैंने वैसे मात्रा बनाई है, बताई है, आप अधिक भी कर सकते हैं, यानी हड़ताल सौ ग्राम ले सकते हैं, शंख का चूर्ण दो सौ ग्राम ले सकते हैं। जितनी मात्रा अधिक बनाएं कम बनाएं तो ये हिसाब देख लेना, देख लेना है। एक भाग हड़ताल है और दो भाग शंख है। तो फिर बेटे क्या करना है, इन सबको सुक्त, सुक्त माने सिरका, सिरके के साथ पीस कर लगाएं, इससे बाल गिर जाते हैं। इसकी एक मलहम सी बना ले, इसकी एक पेस्ट बना ले और पेस्ट बनाने के बाद या जो भारी बाल हैं, कड़े बाल हैं, काले बाल हैं या गुच्छों में, उनको मोचने से निकाल करके और इस लेप को लगा लें। इससे क्या होगा, सारे बाल गिर जाएंगे। फिर अगला तरीका मैं आपको बता देती हूँ, वो इसमें तो नहीं लिखा हुआ, इसका मैं फ़ोटो भेजूँगी, लेकिन मैंने बहुत सारे ग्रंथों में पढ़ा है। उसमें ग्रंथ लिखते हैं कि इस तरह से हम बाल निकाल देते हैं और लेप लगा देते हैं, तो अगली बार जब बाल आते हैं तो उसमें कम आते हैं, आधे आते हैं या आधे से कम आते हैं या तिहाई आते हैं या चौथाई आते हैं। वो तो अपने शरीर की, शरीर के ऊपर होते हैं, अपनी तासीर के ऊपर होते हैं। तो फिर क्या आपको करना है, जब दूसरी बार बाल आएंगे, जब दूसरी बार बेटियां आपके ब्यूटी पार्लर में आएंगी, फिर उन दोबारा से उन बालों को निकाल देना, निकाल करके फिर इस लेप को लगा देना। इस तरह से आप बालों को जब बाल बढ़ेंगे बालों को निकालते जाएंगे और ये लेप लगाते जाएंगे। सात बार करने में बिल्कुल बालों का समूल नष्ट हो जाता है और वो जगह ऐसी मुलायम, चिकनी और अच्छी हो जाती है, जैसा शीशा होता है ना, शीशा इस तरह के हो जाते हैं, क्योंकि शीशे पर अगर धूल भी पड़ जाती है वो भी दिखाई देती है, बाल उगने की तो बहुत दूर बात है। अब मैं आपको ये लेप उतारने का तरीका बता देती हूँ।
जब ये लेप सूख जाएगा तो इसको सादे पानी से धो लें और साबुन का प्रयोग बिल्कुल ना करें। अगर कोई साबुन का प्रयोग करना चाहें तो उसकी जगह आप मुल्तानी मिट्टी लगा सकते हैं और वह जगह जब सूख जाएगी तो घृत कुमारी का रस लगा लें, यानी एलोवेरा लगा लें। अगर कोई मेरा बच्चा, मेरी बेटी इस प्रयोग को भी नहीं कर सकते या बनाने में असमर्थ है तो मैं एक वीडियो और बनाऊंगी, उसमें मैं आपको अगली वीडियो में मैं आपको अनचाहे बालों को समाप्त करने के दूसरे तरीके बताऊंगी, क्योंकि ayurveda महान है। एक एक बीमारी के, एक एक समस्या की बहुत सारी औषधियाँ होती हैं, बहुत सारी दवाइयाँ होती हैं। तो मैं अगली वीडियो में अनचाहे बाल समाप्त करने के लिए दूसरा तरीका आपको बताऊंगी।